नमस्कार। आज हम सभी रतन नवल tata को एक स्नेहपूर्वक श्रद्धांजलि देते हैं, एक ऐसे लीडर को जो सिर्फ इंडियन industry का भविष्य नहीं बल्कि देश के करोड़ों लोगों की जिंदगी भी बदल गए। 28 दिसंबर 1937 को मुंबई में जन्मे RatanTata ने TataGroup को सिर्फ India में ही नहीं बल्कि विश्व भर में एक पहचान दिलाई। आइए उनकी जिंदगी के कुछ खास पल और अचीवमेंट पर एक नजर डालते हैं। 1962 भारत वापस लौटना। अपनी आर्किटेक्चर की पढ़ाई कॉर्नेल यूनिवर्सिटी से कंप्लीट करने के बाद RatanTata 1962 में भारत वापस आए। उन्होंने tata स्टील में काम करना शुरू किया और काम सीखने के लिए उन्होंने फैक्ट्री फ्लोर पर मजदूरों के साथ काम किया। एक असली Leadership की मिसाल। 1991 में RatanTata ने अपने अंकल जेआरडी tata से TataGroup का नेतृत्व संभाला। यह वो समय था जब भारत अपनी इकोनॉमी को विश्व के लिए खोल रहा था और RatanTata का विजन बिल्कुल क्लियर था, ग्लोबल एक्सपांशन। ईयर 2000 में TataGroup ने अपनी पहली बड़ी इंटरनेशनल एक्विजिशन की, जब उन्होंने ब्रिटिश टी ब्रांड टेटली को 431 मिलियन डॉलर में खरीदा। यह एक हिस्टोरिकल मूव था जो tata को एक ग्लोबल प्लेयर बनाने में मददगार साबित हुआ। ईयर 2007 कोरस स्टील की एक्विजिशन। 2007 ईयर में tata स्टील ने Anglo Dutch steel giant Corus को 13 बिलियन डॉलर में खरीदा। यह एक बहुत बड़ा टेक ओवर था जिसे TataGroup ने दुनिया के स्टील मार्केट में अपनी जगह मजबूत की। ईयर 2008 में tata मोटर्स ने ब्रिटिश लग्जरी ब्रांड जगुआर और लैंड रोवर को फोर्ड से 2.3 बिलियन डॉलर्स में खरीदा। यह RatanTata का एक सपना था जो आज दुनिया भर में लग्जरी का सिंबल बन चुका है। ईयर 2008 में RatanTata का एक और सपना पूरा हुआ। tata नैनो दुनिया की सबसे सस्ती कार बनी। ये एक सपना था अफोर्डेबल पर्सनल ट्रांसपोर्ट का, जिससे मासेस को एक अपनी गाड़ी मिल सके। 2012 में लगभग 20 साल तक TataGroup को लीड करने के बाद RatanTata ने चेयरमैन का पद छोड़ा। उन्होंने एथिकल business प्रैक्टिसेस और ग्लोबल एक्सपांशन की एक मिसाल छोड़ी है जो हमेशा याद रहेगी। RatanTata सिर्फ एक business लीडर ही नहीं, एक महान philanthropist भी थे। tata ट्रस्ट के जरिए उन्होंने हेल्थ केयर, एजुकेशन और रूरल डेवलपमेंट में अपना योगदान दिया। उनका business प्रॉफिट के लिए नहीं बल्कि एक बेहतर समाज बनाने के लिए था। कोविड 19 पैंडेमिक के दौरान भी RatanTata ने TataGroup के रिसोर्सेस का इस्तेमाल करते हुए हेल्थ केयर और मेडिकल इक्विपमेंट के लिए मदद की। उनका इंसानियत के प्रति कमिटमेंट कभी कम नहीं हुआ। 9 अक्टूबर 2024, एक युग का अंत। 86 साल की उम्र में RatanTata हम सबको छोड़ के चले गए। उनका जाना एक युग का अंत है, लेकिन उनका योगदान हमेशा याद रखा जाएगा। भारत ने एक महान नेता को खो दिया है, लेकिन उनकी Legacy हमेशा प्रेरणा देती रहेगी। RatanTata ने कभी कहा था, मैं सही फैसला लेने में विश्वास नहीं रखता, मैं फैसले लेता हूं और फिर उन्हें सही बना देता हूं।
उन्होंने सिर्फ TataGroup को बदला नहीं, बल्कि भारत को एक नई दिशा में ले गए। आज हम उनकी याद में सिर झुकाते हैं। ओम शांति। धन्यवाद।